Hello students, आज हम three digit number को figures and words में लिखना सीखेंगे Add and write the numbers in figures and words आज हम numbers को पहले add करेंगे और उसके बाद उसको words में write करेंगे यहां हमको one example already दिया हुआ है 100 plus one, 100 plus one को जब हम add करेंगे तो answer होगा 101, 101 को हम जब read करेंगे तो इसको पहले हम plus value देखेंगे 1's plus value, 10's plus value, then 100 plus value तो हम इसको read करेंगे 101 और इसको हम यहां पर write भी करेंगे 101, 101, जो हम यह add करके लिख रहे हैं यह figure होगा और फिर हम इसको words में write करेंगे next हम इसको solve करेंगे 100 plus 2 100 plus 2 को write करने के लिए जो 1's plus value है 0 उसमें 2 को add करेंगे जब 0 को 2 में add करेंगे तो 0 में जब 2 को add करेंगे तो answer हमारा 2 होगा then फिर 10's plus value में कुछ भी नहीं है तो हम 0 write करेंगे यहां पर और 1 हम as it is means जो 10 है उसे हम as it is यहां पर write कर लेंगे और हम इसको आप इसपिक करेंगे 100 2 अब इसको हम words में write करेंगे 1 जो 1 है यह हम यहां पर write करके इसके just after में इसकी place value write करेंगे इसकी place value 100 है तो 100 हम यहाँ पर write करेंगे और last में 2 है तो हम यहाँ 2 भी write करेंगे 102 same वैसे ही next 100 plus 3 है तो 100 plus 3 के लिए 0 में पहले 3 add करेंगे और फिर जो यहाँ पर 10s और 100 plus value है उसे same as it is यहाँ पर हम write करेंगे यह होगा 103 103 फिर इसको हम यहाँ पर words में लिख देंगे one के just after में 100 लिखेंगे और फिर यह 3 होगा तो यह होगा 100 103 103 यह हमने जो one digit number है means one to nine तक हम ऐसे ही यहाँ पर इसको write करेंगे और यहाँ पर इसको words में हम लिख देंगे अभी हमने one digit तक means nine तक one digit तक one digit के example हमने किये थे अब हम two digit के example solve करेंगे means hundred में जब ten को add करेंगे ten में two digit है तो two digit को हम कैसे add करेंगे तो hundred plus ten तो hundred plus ten को पहले add करके यहाँ लिखेंगे तो क्या करेंगे हम hundred का जो one plus value है उसे ten का जो one plus value है उसे hundred के one plus value में add करेंगे means यहाँ one plus value में zero है और ten plus value में one है इसमें one plus value, ten plus value and hundred plus value तो one plus value में जब one plus value को add करेंगे तो 0 में जब 0 को add करेंगे तो 0 ही होगा next 10th place value को 10th place value से add करेंगे तो 10th place value में यहाँ 1 है और यहाँ 0 है तो 1 को जब 0 में add करेंगे तो answer 1 ही होगा next 100th place value में यहाँ कोई digit नहीं है तो यह जो 100th place value का 1 है वो as it is हम यहाँ पर write कर देंगे अब जब हम इसको इसप्विक करेंगे जब हम इसको रीट करेंगे तो कैसे रीट करेंगे इसको पहले हम प्लैस वेल्यु देखते हैं इसकी one, cents, hundred means जो last hundred है उसको तो अलग बोलेंगे जैसे hundred में one है तो one को हम बोलेंगे one hundred one के just after में इसकी प्लेस वेल्यू राइट करते हैं जैसे वन हंड्रेट प्लेस वेल्यू में हैं तो वन हंड्रेट और लास्ट के जो टू डिजिट अब जो हमारे पास हैं वन एंड जीरो उनको हम साथ में राइट करते हैं जैसे वन तो हंड्रेट और लास्ट में टेन हैं तो हम टेन र लिखेंगे इसका एक example हम solve करेंगे next hundred plus 11 है इसको भी वैसे ही solve करेंगे जैसे one है तो one को zero zero से जब add करेंगे तो one होगा next फिर one है और tenth place value में zero है तो zero को जब one से add करेंगे तो one होगा और hundred place value का जो one है उसे as it is हम यहाँ पर write कर देंगे यह number होगा 111 हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर once और tenth place value में zero zero है और 11 हमको इसमें add करना है तो जब 11 को जब इसमें add करेंगे तो 11 का 11 ही होगा और hundred place value का one हम write कर देंगे अब इसको हम जब read करेंगे तो one stands hundred 100 place value में है तो one को hundred place value में हम यह write करेंगे one hundred वन हन्रेड राइड कर देंगे इस one को हमने write कर दिया है 100 अब last के जो two digit है है उसे 7 में लिखेंगे लास्ट में 11 है तो हम यहाँ पर write कर देंगे 11 इस तरह से हम इसको यहाँ पर words में write कर देंगे सेम अब जो भी इसके example है हम 3-digit के example ऐसे ही solve करेंगे Thank you